सवाल थोड़ा डिफरेंट इसलिए भी है क्योंकि एक फिल्म है संघर्ष टू।
जी, जी।
आ, सबसे पहले तो ये बताइए कि आपने प्रमोशन करने के लिए आप ही लॉकडाउन के बाद पहले एक ऐसे हीरो बने जो कि थिएटर में आए और लोगों ने प्यार दिया।
जी।
तो संघर्ष टू आपने देखी क्या पहले?
जी हाँ, डेफ़िनेटली यहाँ पे हम शूटिंग कर रहे थे और मैंने इच्छा ज़ाहिर की थी कि सर मैंने देखी नहीं है संघर्ष तो हम सब लोग यहाँ देखने गए थे। बहुत ही मज़ा आया, मतलब मज़ा आ गया मुझे देख कर के। और आपने कहा एक फ़िल्म है संघर्ष टू, संघर्ष टू एक ब्रांड है, तो कौन नहीं जानता है संघर्ष टू के बारे में।
क्या बात है, क्या बात है। तो एक बात बताइए, संघर्ष टू में khesari lal yadav से क्या चीज़ सीखने की ज़रूरत है उस फिल्म से एज ए एक्टर आप क्या चीज़ देखते हैं?
जी। जी।
मतलब उस फिल्म में क्या ऐसा चीज़ आपको लगा कि वाकई में ही ये परफेक्शन का एक लेवल है, मतलब ये एक्टिंग है वाकई में कि Rahul Sharma को भी ये टीच करना या फिर Rahul Sharma इसको बेटर भी कर सकते थे, मतलब ये एक चीज़ होती है। मतलब क्या चीज़ आपको संघर्ष टू में लगा कि हाँ यार वाकई में खेसारी जी ने ये चीज़ किया है वो बेटर है?
देखिए, मैं अ, यही बोलना चाहूँगा कि वो कमाल के एक्टर हैं और मैं तो उनको देख के ही फ़िल्म इंडस्ट्री में आया हूँ, उनकी एक्टिंग की वजह से ही मैं आया हूँ। तो कमाल के एक्टर हैं वो, ऐसा कोई उनका जोड़ ही नहीं, जितने मतलब रियल लाइफ में वो मजाक करते हैं और जब ऑन स्क्रीन जाते हैं कैमरे पर तो एक बहुत कमाल के एक्टर हैं वो, और कमाल की एक्टिंग की गई है फिल्म में। और जो मतलब उन्होंने अपने आप को जिस तरीके से ट्रांसफॉर्म किया है वो बड़ी बात है। और एक्टिंग में भी उनका बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त रहा है फिल्म में, निखार बहुत रहा है। और उन्होंने क्या नहीं किया, हेलीकॉप्टर आ गई, सारी चीज़ें आ गई, वो मशीन गन वाली फाइट आ गई जो आज तक देखा ही नहीं भोजपुरी सिनेमा में। तो ये सारी चीज़ें नयापन वो ला रहे हैं हमारी इंडस्ट्री में, तो बहुत बड़ी बात है ये सब। एक आपको नया एक्टर होने का आपको बहुत पुश मिलता है कि भाई जब सीनियर इतना अच्छा कर रहे हैं तो आप तो यंग हैं, आपको तो और भी अच्छा करना है।
हाँ, चौथे सप्ताह में बिहार के बॉक्स ऑफिस पर एंट्री हो चुकी है और ऐसा पहली बार हो रहा है कि जब कोई एक फिल्म चौथे सप्ताह में जा रही है लॉकडाउन के बाद, तो मुझे लग रहा है कि जो रास्ता जो बंद हो चुका था सिंगल स्क्रीन का, तो वो कहीं ना कहीं खुल गया। और Rahul Sharma के लिए भी यूं कहे तो जो तमाम जो सुपरस्टार जो आएंगे या फिर आने वाले हैं उनके लिए रास्ता क्लियर हो चुका है कि भैया अब हमें मेहनत करने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले चौथे सप्ताह में अगर फिल्म जाती है भोजपुरी के लिए, कितना गर्व की बात है, सिंगल स्क्रीन खुल रहा है, खुशी की एक चीज़ें होती है, क्या कैसे देखते हैं?
जी, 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 जी। ये मैं बहुत खुशी की बात है क्योंकि बीच में क्या है हमारे थिएटर्स बंद हो गए थे, लेकिन अभी ऐसा है कि थिएटर्स बहुत सारे खुल गए हैं। जैसे संघर्ष टू का ही देख लीजिए, कहाँ नहीं लगा वो फिल्म, कितने जगह तो थिएटर को खोला गया है, सिंगल स्क्रीन खोल के फिल्में लगाई गई हैं और अब बिजनेस करना शुरू कर गई हैं। तो देखिए कंटेंट अच्छा रहेगा तो थिएटर वाले भी थिएटर खोलेंगे ही। तो मेरा ये मानना है कि अच्छी फिल्में बन रही हैं और बहुत खुशी होता है क्योंकि रास्ता अगर आपका खुलते जाता है, आप नए कमर है, अभी आपको लंबा जाना है, तो हमारे लिए तो भाई अच्छी चीज़ है, न्यू कमर के लिए बहुत बड़ी बात है कि थिएटर्स खुल गए हैं तो फिल्म लगेगी तो दर्शकों तक जाएगी।
हाँ, फिल्म के जो प्रोड्यूसर है रत्नाकर कुमार और सनम के प्रोड्यूसर भी वही हैं, और इधर राजा राम आप कर रहे हैं, उसके डायरेक्टर पराग पाटिल जी हैं।
जी, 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 जी। जी। जी, जी।
तो कहीं ना कहीं जो दोनों रिलेशन है, कनेक्शन जबरदस्त है, और संघर्ष टू में ये दोनों कनेक्शन ही देखने को मिल रहा है।
हाँ।
तो इनके दोनों की कनेक्शन के ऊपर जो पराग जी हैं, रत्नाकर जी, इस पे कोई कुछ आप कुछ कहना चाहेंगे?
मैं तो यही बोलना चाहूँगा कि देखिए न्यू कमर हूँ और आते ही इतने बड़े बड़े लोगों के साथ मुझे काम करने का मौका मिल रहा है, चाहे पराग सर हो, चाहे रत्नाकर सर हो, चाहे खेसारी भैया हो। देखिए आप खेसारी भैया को कैसे भूल गए, वो भी तो हैं इस फिल्म में। तीनों की तिगड़ी में मैं आया हूँ, तो भाई इनकी तिगड़ी तो बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ही एकदम चर्चा में है और सुपर हिट ही देते हैं। तो मैं इसमें आया हूँ तो भगवान की ब्लेसिंग है और सबका इन लोगों का प्यार है कि मुझमें वो पोटेंशियल देखते हैं तो मुझे बुलाया है और काम कर रहा हूँ मैं उनके साथ, तो बड़ी बात है, अच्छा लगता है बहुत।
तो क्या कहिएगा फैंस से, अगर फिल्म नहीं देखें तो एक्टर के रूप में अपील करना चाहेंगे या फिर फिल्म इंडस्ट्री के लिए कहेंगे कि भाई अच्छी बात है, किस तरीके से संघर्ष टू के लिए फैंस को मतलब?
मैं संघर्ष के फैंस को यही बोलना चाहूँगा कि अगर आप लोगों ने नहीं देखा है संघर्ष तो आपको प्लीज़ देखनी चाहिए, क्योंकि बहुत ही कम ऐसी फिल्में होती हैं जो बहुत अच्छी बनती हैं, जो आपको एक अंदर जोश भर देती है आपके अंदर। तो डेफिनेटली फिल्म देखिए ज़रूर, अगर आपने नहीं देखा है तो अभी भी फिल्म लग रही है तो आप ज़रूर जाके देखिए और अपना प्यार दीजिए फिल्म को जिस तरीके से आप दे रहे हैं ऑलरेडी।
लास्ट सवाल, एक्टर को टीवी पे आना चाहिए या फिर सत्तर एम एम की स्क्रीन पे, जब उस जब वो ऑडियंस को देखे जम के सीटी बजाते हुए, गर्दा मचाते हुए, चाहे पीवीआर हो, हम बॉलीवुड की फिल्में भी देखते हैं तो पीवीआर में जम के सीटी बजाते हैं, तो वो सत्तर एम एम की स्क्रीन पे एक्टर को एक्टर बनना चाहिए या फिर टीवी स्क्रीन पे एक छोटा सा बौना कैरेक्टर, जिस तरीके से डेली शो होता है, भैया आते हैं जाते हैं, लेकिन जो सुपरस्टार होते हैं जो सत्तर एम एम स्क्रीन पे आते हैं वो बनना चाहिए या फिर टीवी के सुपरस्टार होने चाहिए?
मेरा ये मानना है कि ये कम्प्लीटली निर्भर करता है एक एक्टर के ऊपर, जो एक्टर अपना सपना लेके आते हैं उनको किस जगह जाना है। जैसे मेरे शुरू से मैं क्लियर हूँ कि मुझे सत्तर एम एम पे ही दिखना है, ये मेरा शुरू से था कि मुझे सत्तर एम एम पे देखना है क्योंकि मैं एक्टर हूँ। और रही बात कि अब जो कंटेंट बन रहे हैं, चाहे वो सत्तर एम एम के लिए हो चाहे टीवी के लिए भी हो, तो टीवी पे भी बहुत अच्छे कंटेंट बन रहे हैं। मेरा ये मानना है कि देखिए जहाँ थिएटर है वहाँ सत्तर एम एम के लोग, सत्तर एम एम का पर्दा जहाँ जहाँ लगा है वहाँ के लोग देख सकते हैं। लेकिन जो हमारे ऐसे भी आज भी जो पिछले जगह हैं जहाँ पे थिएटर नहीं है, तो उनके पास वो टीवी है ना, तो वो तो टीवी से ही आपको जानेंगे। तो मेरा ये मानना है कि ये कम्प्लीटली एक, एक इंसान के ऊपर, एक इंडिविजुअल का डिसीजन है कि उसको कहाँ दिखना ज़्यादा पसंद है। मुझे तो है कि मैं सत्तर एम एम के बाद मैं टीवी भी देखना चाहूँगा, मैं दोनों ही जगह, मैं हर जगह देखना चाहूँगा।
Thank you.
<laughs>